आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमें रखा the number of eight letter words using the word equation, ठीक है, ये हमें बनाना है एट लेटर वर्ड, ठीक है, यूजिंग द वर्ड EQUATION, जिसमें क्या हो, नाइदर बिगिंस विथ ई और नॉर एंड विथ एन, ठीक है। तो ना तो ई से शुरू होना चाहिए वर्ड और ना ही एन से हमारा क्या होना चाहिए, एंड होना चाहिए। तो इतने कैसे, मतलब कितने ऐसे वर्ड हमारे फॉर्म होंगे, ये हमसे पूछा गया है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन देखें तो ये जो E Q U A T I O N, ये सारे के सारे डिफरेंट वर्ड लेटर लिखे हुए हैं इस वर्ड में, EQUATION में, ओके। अब ये एट लेटर के वर्ड है, देखो यहाँ पे two two four two six two eight, ठीक है, तो एट लेटर है, ठीक है। अब हमें बनाना है एट लेटर का वर्ड ही बनाना है जो हमारा क्या है, ई से बिगिन ना होता हो, ना ही एन से एंड होता हो, ठीक है। तो सबसे पहले तो अगर मैं एट लेटर को कोई भी कंडीशन ना लगाऊँ तो टोटल वर्ड कितने बनेंगे, तो total words can be formed, वो हमारा क्या हो जाएगा, एट लेटर है, ठीक है, और एट लेटर का वर्ड भी बनाना है, तो यानी कि एट स्पेस है, ऐसे समझो इसको, एट थिंग्स है हमारे पास और एट स्पेस है, उनको एट स्पेस में फिल करना है, ठीक है। तो कैसे कितने तरीके से फिल कर सकते हैं अपन, तो एट के फैक्टोरियल से, तो ये हो जाएगा एट का फैक्टोरियल, यानी कि टोटल वर्ड्स अपन एट फैक्टोरियल तरीके से बना सकते हैं। ये हमने कोई भी कंडीशन अभी नहीं लगाया, ठीक है। अब ऐसे वर्ड बनाते हैं जो हमारा, यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक ऐसा वर्ड बनाता हूँ जो हमारा बिगिन होता होगा, बिगिंस विथ, ठीक है, begins with E and end with, end with N, ठीक है। तो या तो हमारा बिगिन होता होगा ई से और एन से हमारा एंड होता होगा, ठीक है। तो ई से हमारा बिगिन हुआ, फिर इसके बीच में हमारा सिक्स स्पेस बचा, ठीक है, ये जो सिक्स स्पेस बचा और ये हमारा एन से एंड होता होगा, तो एट लेटर के फिर से वर्ड बनेंगे। अब हमारे पास यहाँ पे एट, सिक्स स्पेस है और सिक्स लेटर भी बचे हुए हैं, तो इसको कितने तरीके से फिल कर सकते हैं अपन, तो सिक्स फैक्टोरियल से, तो ये सिक्स फैक्टोरियल मैंने लिख दिया, ठीक है। अब अपन निकालते हैं ऐसे वर्ड जो बिगिन होते होंगे, जो बिगिन विथ, सिर्फ एक ही कंडीशन लगाता हूँ, जो बिगिन होते होंगे ई से, बिगिन विथ ई, इतने कैसे हमारे कितने वर्ड, वर्ड हो जाएंगे जो बिगिन ई से होते होंगे, तो यहाँ पे अब सेवन स्पेस बचा, ठीक है, फोर फाइव सिक्स सेवन, ठीक है। तो इस सेवन स्पेस में अपन सेवन लेटर को फिल करेंगे तो उसके कितने तरीके हो जाएंगे, सेवन फैक्टोरियल, ठीक है। अब एंड होते होंगे जो ई एंड विथ यहाँ पे एन से, ठीक है, तो एन से जो एंड होते होंगे वो कितने वर्ड होंगे, तो यहाँ पे हमें सेवन स्पेस बचा, ठीक है, फोर फाइव सिक्स सेवन, और यहाँ पे एट नंबर स्पेस पे हमारा एन आता होगा, ठीक है। ऐसे कितने लेटर होंगे, तो यहाँ पे सेवन हमारा लेटर बचा हुआ है और सेवन स्पेस फिल करना है, तो फिर से सेवन फैक्टोरियल ये आ गया, ओके। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अपन देखें तो हमें पूछा गया neither begin with E nor end with N, तो इसका मतलब क्या हो गया, चलो नाइदर बिगिन विथ ई, ठीक है। मैं क्या करता हूँ इसको एक्सप्लेन करने के लिए एक वेन डायग्राम यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करता हूँ, ठीक है। तो ये जो सेट ई है वो वैसे वर्ड को ही रिप्रेजेंट कर रहा है जो हमारा ई के साथ बिगिन होता होगा, ठीक है, और जो एन के साथ एंड होता होगा वैसे सेट को हमने यहाँ पे ये सेकेंड वाला सर्कल एज्यूम कर लिया, और ये यूनियन का मतलब टोटल वर्ड है, ठीक है। तो ये हमारा आ गया वेन डायग्राम। अब हमें पूछा गया था कि ऐसे वर्ड्स कितने होंगे जो हमारे ना तो ई से बिगिन होते होंगे और ना ही एन से एंड होते होंगे, ठीक है। तो इसका मतलब हमें निकालना क्या है, हमें ये जो एन यानी कि ई यूनियन जो एन है उसको छोड़ के, उसको छोड़ के हमें टोटल भाग यहाँ पे निकालना है, यानी कि उसको मैं कलर करता हूँ दूसरे पार्ट से। तो ये वाला जो हमारा पार्ट बचा, ठीक है, ये जो पार्ट बचा यूनियन में, ठीक है, अगर ये येलो वाला पार्ट को अपन माइनस कर दे तो वो पार्ट हमें निकालना है। तो उस, उसको कैसे अपन निकालेंगे, तो अपन जानते हैं टोटल में से, टोटल में से हमें माइनस करना होगा किसको, तो एन ई यूनियन एन को, ठीक है, ये हमें माइनस करना होगा, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ यानी कि इसका जो यूनियन होगा ई और एन के सेट वाले का, उसको हमें टोटल में से माइनस करना होगा। तो टोटल हमारा क्या था, टोटल हमारा एट फैक्टोरियल था, ठीक है। तो टोटल वर्ड यानी कि एट फैक्टोरियल माइनस यहाँ पे नंबर ऑफ, यहाँ पे अपन ई यूनियन एन को माइनस करने वाले हैं, ठीक है। तो ई यूनियन एन को माइनस करते हैं। देखो इसका फॉर्मूला क्या होता है हमारा, यूनियन में अगर लिखा हो तो इसका फॉर्मूला होता है सबसे पहले number of elements in seat set E plus number of element in set N minus number of element in set E intersection N, ये हमारा फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो इसमें अपन पुट कर देते हैं ये एट का factorial minus number of element in set E, इसका मतलब जो ई वर्ड से बिगिन होता होगा वो ऐसे कितने वर्ड होंगे, तो सेवन का फैक्टोरियल, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा सेवन का factorial plus number of element in set N, मतलब जो एंड होते होंगे एन से उतने कितने वर्ड हैं, तो सेवन का फैक्टोरियल। फिर से इसकी जगह पे मैं लिखा सेवन का फैक्टोरियल माइनस जो दोनों का इंटरसेक्शन पार्ट है, मतलब जो बिगिन होता होगा ई से और एंड होता होगा एन से, वो कितने वर्ड होंगे, तो सिक्स का फैक्टोरियल। तो यहाँ पे अपन लिख देते हैं सिक्स का फैक्टोरियल। तो ये आ गया, इसको अपन सॉल्व करेंगे हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये आ जाएगा एट का फैक्टोरियल। मैं क्या करता हूँ टोटल से सेवन का फैक्टोरियल या तो सिक्स का फैक्टोरियल अपन कॉमन ले लेते हैं, ठीक है, जो सबसे मिनिमम है यानी कि सिक्स का फैक्टोरियल मैंने कॉमन ले लिया। यहाँ क्या बचेगा, तो एट इंटू सेवन बचेगा, ठीक है, माइनस यहाँ पे क्या बच जाएगा, तो ये वन प्लस वन यानी कि टू इंटू सेवन का फैक्टोरियल लिखा हुआ था। मैं क्या करता हूँ टू इंटू यहाँ पे सिक्स का फैक्टोरियल कॉमन आ गया तो यहाँ पे बचेगा सेवन, ठीक है, माइनस यहाँ पे क्या बचेगा, ये सिक्स के फैक्टोरियल से मैंने सिक्स का फैक्टोरियल कॉमन ले लिया तो बचा वन, ठीक है, तो ये टर्म बच गया। तो अपन देखें तो ये आ गया सिक्स का factorial into fifty six minus fourteen minus one that is thirteen, ठीक है, तो ये थर्टीन बच गया। तो बेसिकली ये लिखा हुआ है six into five into four into three into two into one, six का फैक्टोरियल का मतलब ये हो गया फिफ्टी सिक्स माइनस थर्टीन यानी कि ये थ्री फाइव वन यानी कि फोर, फोर्टी थ्री लिखा हुआ है, सबको मल्टीप्लाई कर दो तो ये आ जाएगा थर्टी नाइन हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है। तो टोटल वेज कितने हो जाएंगे थर्टी नाइन हंड्रेड सिक्सटी, यानी कि टोटल वर्ड्स हमारे इतने फॉर्म होंगे, ठीक है, यानी कि थर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड सिक्सटी, ठीक है, तो इतने हमारे वर्ड फॉर्म होंगे eight letter words. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।